शराब का घोटाला क्या है शराब का लिकर स्कैम क्या है vantage सीधे सीधे अब यह established हो गया है कि कम से कम 100 करोड की रिश्वत ली गई है कम से कम 100 करोड की रिश्वत और उसके अंदर face time के उपर केजरिवाल से businessmen से बात कराई गई और businessmen से बात कराने के बाद wholesale dealers को जो private wholesale dealers हैं उनको 12% commission 5% से बढ़ा करके 12% commission ये करी गई और उसके अंदर शर्त ये रखी गई कि 6% किक बैक आम आदमी पार्टी और केजरिवाल को दिया जाएगा और money trail भी establish हो गया है कि वो पैसा 100 करोड रुपे गोवा के elections के अंदर आप पार्टी ने इस्तिमाल किया और Congress के किया कि जो vote उ theor हेँ को मिले वो Congress के खिलाफ में मिले तो केजरिवाल ने Congress को हराने के लिए Congress को नुक्सान पहुंचाने के लिए के ज्रिवाल ने 100 क्रोड का स्कैम किया है और इनको कोई नैतिक अधिकार केजरिवाल और इनके मत्रियों को जो जिन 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 καण नाम इसमें है चाहे वो मनीश इसो दिया चाहे सतेंदर जैन को इनको कोई नहतिक अधिकार नहीं है कि अपनी कुर्सी पे एक सेकेंड भी और रह जाएं 6% 12% में से किक बैक दिया गया यह establish हो गया कि advertisements जो दिये गए वहां पर गॉअ में वो establishments के पैसे इसी किक बैक से दिया गया है यह एडी के चार्चीट में mention है यह establish हो गया है कि 70 लाक रुपे इनके वॉलेंटियस को इसी पैसे में से दिये जो जिन लोगोंने आगे सर्वे किया गया वह मनी ट्रेल इस्टैब्लिश हो गई जब इसके अंदर प्रूफ आ गया है जब मनी ट्रेल स्टैब्लिश हो गई और पीय में लेकर कोट ने थर्सडे को संग्यान ले कर के चार्ट शीट को फाइल करने के लिए एडी को कह दिया है तो उसके बाद में क्या नैतिक अधिकार केजरिवाल को है कि वो एक सेकेंड भी अपनी पोस्ट पे रह जाएं तो आज को अंग्वेस पार्टीं से पूछना चाहती है